दोस्तों, आज की वीडियो से हम एक नया segment शुरू करने जा रहे हैं हमारी चैनल के ऊपर, जिसका नाम है secure Saturday. Secure Saturday segment के अंदर आपके लिए हम हर सैटरडे एक नए टाइप का वीडियो cyber security से रिलेटेड लाने वाले हैं, जिसमें कि हम आपको साइबर लॉस के बारे में बताएंगे, साइबर अटैक्स जो भी वर्ल्ड में बहुत बड़े-बड़े अटैक्स हुए हैं उनके बारे में बताएंगे, cyber security में career options के बारे में बताने वाले हैं और भी बहुत कुछ cyber security से रिलेटेड हम इस segment के अंदर आपके लिए हर सैटरडे लाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस segment को आज के हमारे इस पहले video से। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देवांग और cyber world में आपका स्वागत है। Secure Saturday segment के फर्स्ट video में हम आज कुछ बेहतरीन cyber security career options के बारे में जानने वाले हैं। आज के video को हम तीन पार्ट में डिवाइड करने वाले हैं। पहले पार्ट के अंदर हम कुछ cyber security career options के बारे में जानेंगे, दूसरे पार्ट में और नए कुछ cyber security career options के बारे में जानेंगे और तीसरे पार्ट में भी कुछ नए cyber security career ऑप्शन के बारे में हम जानने वाले हैं। तो आज के Part 1 के video में हम पांच ऐसे cyber security career options के बारे में जानने वाले हैं जो कि आपको बहुत काम में आने वाले हैं अगर आप cyber security के अंदर अपना करियर बनाना चाहते हैं तो। तो चलिए दोस्तों, देर नहीं करते हैं और शुरू करते हैं आज की video को। आज का हमारा सबसे पहला cyber security career option है वो वो है threat hunter. जी हाँ दोस्तों, एज ए threat hunter आप cyber security के अंदर अपना करियर बना सकते हैं। एज ए threat hunter आपको करना क्या होता है कि जो भी पोटेंशियल थ्रेट्स हैं जिस जिस ऑर्गेनाइजेशन के लिए आप काम कर रहे हैं उसके ऊपर अटैक करने वाले जो भी पोटेंशियल थ्रेट है उनको आपको डिटेक्ट करना होता है, उनको आपको एनालाइज करना होता है, उनको आपको इन्वेस्टिगेट करना होता है अपने जो एनवायरनमेंट है उसके अंदर, और उन सारे थ्रेट्स को एनालाइज करने के बाद, डिटेक्ट करने के बाद उनका एक रिपोर्ट जनरेट करके आपके आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन को देना होता है, जिससे कि आपका ऑर्गेनाइजेशन उन पोटेंशियल थ्रेट से बच सके, अपने एनवायरनमेंट को बचा सके साइबर अटैक होने से। तो ये एक बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है आपके लिए अगर आप cyber security में अपना करियर बना बनाना चाहते हैं तो। चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सेकंड करियर ऑप्शन के बारे में, जिसका नाम है रेड टीमर। जी हाँ दोस्तों, आप एक रेड टीमर भी बन सकते हैं अगर आप cyber security में करियर बनाना चाहते हैं। एज ए रेड टीमर आपको करना क्या होता है कि एज ए रेड टीमर आपको किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए आ, उनके असेट्स के अंदर, उनके जो भी एनवायरनमेंट है, नेटवर्क डिवाइसेस हैं या फिर एप्लीकेशंस हैं या और भी जो भी सर्वर्स या डिवाइसेस हैं, उनके अंदर वल्नरेबिलिटी असेसमेंट करना होता है, उनके अंदर वल्नरेबिलिटीज़ फाइंड करनी होती है, उन वल्नरेबिलिटीज़ को एक्सप्लॉइट करना होता है और उनका जो एक्सप्लॉयटेशन रिपोर्ट है, वल्नरेबिलिटी असेसमेंट रिपोर्ट है, वो जनरेट करके आपको ऑर्गेनाइजेशन को देना होता है और उनको बताना होता है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपके जो डिवाइसेस हैं, आपके जो सर्वर्स हैं, उनमें ये सारी वल्नरेबिलिटीज़ मौजूद हैं और ये आप हमने इसे इन वल्नरेबिलिटीज़ को एक्सप्लॉइट किया है, तो आपको इन वल्नरेबिलिटीज़ को पैच कर देना चाहिए। ये आपको एज अ अटैकर काम करना होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, एज अ हैकर आपको काम करना होता है और उनके एनवायरनमेंट को एक रियल टाइम में हैक या रियल टाइम में उन एनवायरनमेंट के अंदर वल्नरेबिलिटीज़ फाइंड करके उनको रिपोर्ट करनी होती है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है। तो चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं तीसरे करियर ऑप्शन के बारे में, जो कि है एज अ ब्लू टीमर। आप एक एज अ ब्लू टीमर भी अपने ऑर्गेनाइजेशन में आ, काम कर सकते हैं। तो दोस्तों, एज अ ब्लू टीमर आपको आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम क्या करना होता है? एज अ ब्लू टीमर आपको आपके ऑर्गेनाइजेशन के जो भी असेट्स हैं, जो भी डिवाइसेस हैं, सर्वर्स हैं, उनकी वल्नरेबिलिटीज़ को पैच करना होता है या फिर उनकी वल्नरेबिलिटीज़ को डिफेंड करना होता है। यानी कि मान लीजिए कोई अटैकर आपके ऑर्गेनाइजेशन पे अटैक करता है तो आप उन्हें डिफेंड कैसे करोगे, आपके सर्वर या डिवाइसेस के अंदर जो भी वल्नरेबिलिटीज़ है उनको डिफेंड कैसे करोगे, उन्हें पैच कैसे करवाओगे, उन्हें एक्सप्लॉइट होने से कैसे बचाओगे, ये सारी चीज़ें आपको एज ए ब्लू टीमर अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर करनी होती है। तो बेसिकली आप कह सकते हैं कि एज ए डिफेंडर आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए cyber security डिफेंडर काम कर रहे हैं। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है। आप अगर डिफेंसिव पार्ट में जाना चाहते हैं Cyber Security के, तो ये करियर ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट करियर ऑप्शन क्या है। हमारा नेक्स्ट करियर ऑप्शन है पर्पल टीमर। जी हाँ दोस्तों, आप एक पर्पल टीमर भी आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम कर सकते हैं। अब हमने जान लिया कि रेड टीमर का काम क्या होता है और ब्लू टीमर का काम क्या होता है। अब यहाँ पे पर्पल टीमर का क्या काम होता है वो जानते हैं। तो दरअसल पर्पल टीमर का काम जो एक रेड टीमर होता है और ब्लू टीमर होता है, उनके दोनों के काम को मिक्स करके जो भी काम होता है वो आपको करना होता है। यानी कि एज अ अटैकर भी आपको काम करना होता है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए और एज अ डिफेंडर भी आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करना होता है। एज अ अटैकर आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन के जो भी एनवायरनमेंट है उनके अंदर अटैक करके उनके जो पोटेंशियल वल्नरेबिलिटीज़ हैं उनको एक्सप्लॉइट करके आपको रिपोर्ट बनाना होता है और उन्हीं वल्नरेबिलिटीज़ को डिफेंड कैसे कर सकते हैं, यानी कि उन्हीं वल्नरेबिलिटीज़ को एक्सप्लॉइट होने से कैसे बचा बचा सकते हैं, ये भी आपको एज अ पर्पल टीमर आपको काम करना होता है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो मान लीजिए कि आपको एक एथिकल हैकर भी बनना है और उन वल्नरेबिलिटीज़ को या फिर उन हैकिंग ट्रिक्स को कैसे डिफेंड करना है वो चीज़ भी आपको करनी है, तो आप पर्पल टीमर जो जॉब प्रोफाइल है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं और अपना करियर cyber security के अंदर बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, cyber security career options के फर्स्ट पार्ट का आज का हमारा जो last cyber security career option है उसके बारे में जानते हैं, जिसका नाम है digital forensics analyst. जी हाँ दोस्तों, आप एक digital forensics analyst भी काम कर सकते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में, जिसका काम होता है कि आपको डिजिटली जो भी डिवाइसेस मिलते हैं जिसको किसी भी अटैक करने अटैक करने के लिए या फिर क्राइम करने के लिए यूज़ किया हो, उन सारे डिवाइसेस का फॉरेंसिक्स करना होता है, उन सारे डिवाइसेस में फॉरेंसिक्स एनालिसिस करना होता है और उन एनालिसिस का रिपोर्ट जनरेट करके आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन को देना होता है। digital forensics analyst का बेसिक काम आप मान सकते हैं कि किसी भी डिवाइस का एनालिसिस करना या फिर किसी भी डिवाइस को इन्वेस्टिगेट करना, उसमें जो भी डेटा है, उन उसमें जो भी एविडेंसेस हैं वो कलेक्ट करना, उन एविडेंसेस को एनालिसिस करना, ये सारी चीज़ें आपको करनी होती है as a digital forensics analyst. मान लीजिए आपको आ, कोई कंप्यूटर मिला या फिर कोई भी मान लीजिए आपको मोबाइल फ़ोन मिला जिससे साइबर क्राइम हुआ है या फिर साइबर अटैक हुआ है, तो उन कंप्यूटर या फिर उन मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको जो भी डेटा पड़ा है उन डेटा को कलेक्ट करना होता है, उन डेटा के ऊपर एनालिसिस करना होता है और एज अ इन्वेस्टिगेटर आपको काम करना होता है, फाइंड करना होता है कि आ, किस तरीके का अटैक हुआ है या फिर किस तरीके का डेटा जो भी ऑर्गेनाइजेशन से अटैक करके लिया गया है, आ, कौन सी मेथडोलॉजी यूज़ की गई है, ये सारी चीज़ें आपको एनालाइज करके एक रिपोर्ट दे देनी होती है अपनी ऑर्गेनाइजेशन को और बताना होता है कि ऐसे ये अटैक हुआ है, ये अटैक से इतना नुकसान हुआ है, ये सारी चीज़ें आपको बतानी होती है as a digital forensic analyst. तो दोस्तों आज के फर्स्ट पार्ट के लिए इतना ही रखते हैं। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट सैटरडे पार्ट टू के साथ, जिसमें हम और नए cyber security career options के बारे में जानेंगे और जानेंगे कि वो करियर ऑप्शन कौन से हैं, उसमें क्या काम करना होता है और आप कैसे उसमें अपना करियर बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंचे और वो लोग भी cyber security में जो भी करियर ऑप्शन है उनके बारे में जान सके और अपना करियर cyber security के अंदर बना सके। और दोस्तों अगर आपको हमारे इस वीडियो से रिलेटेड या फिर हमारी चैनल से रिलेटेड कोई भी सवाल, कमेंट या फिर कोई भी आपके सजेशन है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे cyber security career option के नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट सैटरडे। तब तक के लिए good bye, take care and as always be aware, connect with care.